एल्जेब्रा ऑफ complex number, यानी कॉम्प्लेक्स एल्जेब्रा का यहाँ पे टर्म जो होता है, यहाँ पे क्या complex number, दो complex number का एडिशन हो सकता है, क्या दो सब दो complex number का सब्सट्रैक्शन हो सकता है, ठीक है, क्या इसका डिवीजन हो सकता है, है ना, क्या इसका मल्टीप्लिकेशन हो सकता है। इस पे हम लोग अभी क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एडिशन के अंतर्गत पहले समझते हैं, जैसे कि लेट कर लेते हैं हम लोग कि जेड वन जो है एक्स प्लस आई वाई है, ठीक है, जेड टू जो है ये एक्स वन ले लीजिए, इसको वाई वन ले लीजिए, X two plus I Y two है, ठीक है। देखिए आप आई बी लिखो या फिर बी आई लिखो, एक ही बात है ना, इमेजिनरी पार्ट ऑफ बी यानी कि इमेजिनरी पार्ट I, आई मतलब आयोटा इंटू बी लिखो या फिर बी इंटू आयोटा लिखो, कोई फर्क उससे नहीं पड़ने वाला। अगर फर्स्ट टर्म लेते हैं हम लोग एडिशन को, तो क्या इसका एडिशन हो सकता है, तो बिल्कुल एडिशन हो सकता है। तो Z one plus Z two जो होगा कैसे ऐड होगा, तो रियल पार्ट हमेशा रियल पार्ट से ऐड होगा और इमेजिनरी पार्ट हमेशा इमेजिनरी पार्ट से ऐड होगा। अगर उसी टाइप से क्या सब्सट्रैक्शन में भी सेम वही कहानी यहाँ पे भी रिपीट होगा। तो जेड यानी क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, X one plus minus X two, देखिए रियल पार्ट रियल पार्ट से कनेक्ट हो गया, प्लस आई कॉमन आ गया, Y one plus Y two, यहाँ पे प्लस माइनस दोनों का यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर प्लस करेंगे तो सब जगह प्लस कीजिएगा, अगर माइनस होगा तो सब जगह माइनस कीजिएगा। तो ये दो बातें आपको याद रखना है कि एडिशन और सब्सट्रैक्शन में क्या होगा कि जब भी कोई भी हम लोग जेड वन और जेड टू का अगर बोला जाए रियल पार्ट, जो आपको जेड वन और जेड टू को ऐड करने पे मिलेगा वो भी आपको क्या मिलेगा, एक complex number मिलेगा। तो जेड वन और जेड टू जो complex number होगा उसका रियल पार्ट क्या होगा, तो रियल पार्ट याद रखना एक्स वन प्लस माइनस है ना एक्स टू, ठीक, ये रियल पार्ट ऑफ मतलब Z Z one plus Z two हो जाएगा। उसी टाइप से real part of sorry imaginary part of है ना, इमेजिनरी पार्ट ऑफ, रियल पार्ट तो ऊपर ही लिख ही दिए, तो imaginary part of Z one plus Z two जो होगा या प्लस माइनस जेड टू जो होगा वो क्या लिखेंगे, Y one plus minus Y two. जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल में कि जेड वन बराबर मान लिए थ्री प्लस फोर आई, ठीक है, जेड टू बराबर मान लिए five minus five minus five plus four I, ठीक है। तो अगर हम दोनों को ऐड करेंगे, Z one plus Z two करना चाहे तो रियल पार्ट थ्री है और ये माइनस फाइव है, दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस टू, फिर प्लस प्लस तो प्लस ही हो जाएगा, प्लस एट आई। तो ये जो मिला ये खुद आपका एक complex number है। अब complex number इसका रियल पार्ट यानी कि ये किसके बराबर Z one plus Z two, तो real part of Z one plus Z two जो होगा वो किसके इक्वल होगा, माइनस टू के इक्वल, और real imaginary part Z one plus Z two जो होगा वो किसका किसके इक्वल होगा, एट के इक्वल। तो डायरेक्ट आप फॉर्मूला अप्लाई करके भी बना सकते हो, बट हम सजेस्ट करेंगे आपको क्या कि आप फॉर्मूला यूज़ ना करें, आप जो समझे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर बनाओगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा आप, ठीक है। तो अब नेक्स्ट है हम लोगों का, चलिए तो नेक्स्ट हम लोग एडिशन और सब्सट्रैक्शन को देख लिए, अब देखते हैं हम लोग मल्टीप्लिकेशन को। तो मल्टीप्लिकेशन के अंदर क्या क्या है पहले वो समझना है, है ना। तो मल्टीप्लिकेशन Multiplication of the two complex number, of two complex number. तो ध्यान से समझना इसके अंदर क्या हो रहा है ना। तो जेड वन जो होगा एक्स प्लस आई वाई के बराबर, X one plus I Y one के बराबर, उसी टाइप से Z two is equal to क्या लिखेंगे, X two plus I Y two के इक्वल। तो Z one into Z two करोगे तो क्या लिखोगे आप, X one plus I Y one into X two plus I Y two, दोनों को मल्टीप्लाई किया, एक्स वन को इससे मल्टीप्लाई किया तो क्या आ जाएगा, एक्स वन एक्स टू, देख लीजिए। फिर एक्स वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए एक्स वन को अगर हम वाई वन के साथ X one Y two into Y, फिर इसको इसके साथ करेंगे तो X two Y one into I हो गया। फिर प्लस अगर हम यहाँ पे करेंगे Y one Y two into I into I क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर। तो चूंकि आई का जो वैल्यू यूलर के द्वारा दिया गया है, क्या दिया हुआ है, रूट अंडर माइनस वन, तो अगर हम आई स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो रूट अंडर माइनस वन को दो बार लिखना पड़ेगा, root under minus one into minus one, क्या आ जाएगा ये माइनस वन आ गया। तो क्या लिखेंगे इसको, एक्स वन एक्स टू, यहाँ पे आई स्क्वायर का जो वैल्यू होगा माइनस वन आ जाएगा, तो minus Y one into Y two, ये देखिए इसके साथ कोई इमेजिनरी नंबर नहीं है, एक रियल पार्ट हो जाएगा इसका, प्लस आई बाहर, एक्स वन को वाई टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर एक्स टू को वाई वन के साथ मल्टीप्लाई करके ये जो आया आपका Z Z one into Z two. अगर हम बोलेंगे Z one into Z two खुद एक complex number, इसका रियल पार्ट कौन होगा, तो जो रियल पार्ट होगा वो X one into X two minus Y one into Y two होगा, विथ साइन, साइन के साथ लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर अगर बोला जाए imaginary part of Z one into Z two क्या होगा, तो एक्स वन को बारह इक्कीस याद रखना है ना, एक्स वाई एक्स वाई तो दोनों जगह है, एक्स वाई इधर भी इधर भी एक्स वाई, तो वन टू टू वन है ना, तो X one Y two plus X two Y one, एक क्वेश्चन हम लोग लेते हैं इस पर, ठीक है। तो लेट करते हैं हम लोग, लेट करते हैं, क्वेश्चन है एक्स एक्स जेड वन बराबर थ्री माइनस फोर आई, फिर उसी टाइप से जेड टू बराबर minus four plus five I, ठीक है। दोनों का अगर मल्टीप्लाई करने बोला जाए Z one into Z two, तो आप क्या करोगे, देखो X one into X two direct कर लेते हैं हम लोग, रियल पार्ट लिखना है और इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट के बगल में आई होता है तो आई लिख देंगे, कुछ नहीं इसके अंदर। तो एक्स वन और एक्स टू, तो एक्स वन ये थ्री है, ये थ्री है और ये फोर है, तो minus three into minus four तो माइनस ट्वेल्व, ठीक है। फिर वाई वन बीच में माइनस है, फिर Y one into Y two तो माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, देखिए इसको समझिए, तो फोर थ्री ज़ा माइनस ट्वेल्व और फोर को इससे माइनस ट्वेंटी, फिर बीच में यहाँ देखिए माइनस है, फिर प्लस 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 आई है तो I, X one Y two, X one और वाई टू देखिए, एक्स वन और वाई टू, ये एक्स वन है, सॉरी यहाँ पे ये एक्स वन है और ये वाई टू है, तो एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पे थ्री और फाइव फिफ्टीन, ठीक है। फिर बीच में क्या है यहाँ पे प्लस, फिर X two X two Y one, तो एक्स टू वाई वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन। तो अगर सॉल्व करेंगे इसको तो सॉल्व करने पे कितना आएगा, माइनस ट्वेल्व प्लस twenty plus I into दोनों को अगर ऐड करेंगे तो कितना आ गया? थर्टी वन। सॉल्व करोगे, सॉल्व करके कितना आएगा देख लीजिए, सॉल्व करके कितना आएगा तो eight plus thirty thirty one I, ठीक है। तो ये जो complex number आया मल्टीप्लाई करने के बाद भी तो जो आएगा, जो भी नंबर आएगा वो भी क्या मिलेगा आपको, एक complex number ही मिलेगा। मतलब क्या हुआ, अगर हम कोई भी दो नंबर को ऐड कर रहे हैं तो भी हमको जो आगे वाला नंबर मिल रहा है वो कौन सा नंबर मिल रहा है, complex number. अगर दो नंबर को माइनस कर रहे हैं तो भी हमको जो मिल रहा है नंबर आगे वाला वो कौन सा मिल रहा है, complex number. अगर दो नंबर को मल्टीप्लाई किए then जो मिला है ना, जो नंबर मिला वो भी क्या मिला, complex number ही। अब देखते हैं क्या कि दो नंबर को अगर डिवीजन कर रहे हैं तो क्या हमको complex number मिल रहा है क्या, डिवीजन, ठीक है, division of two complex number. तो लेट कर लेते हैं यहाँ पे, लेट कर लेते हैं कि जेड वन जो है ये x one plus I y one ये complex number हो गया, जेड टू जो है x two minus I y two या प्लस है ना, x two plus I y two ये complex number हो गया। ये कंसिडर कर लिए क्या कि जेड टू का वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगा, फिर इसलिए कंसिडर किया गया है because अगर मान के चलिए क्या कि हमको जेड वन में जेड टू से डिवाइड करना है, अगर जेड टू का वैल्यू किसी भी केस में जीरो हो गया तो फिर तो, तब तो गड़बड़ हो जाएगा, because अगर डिनोमिनेटर में जीरो होता है तो मतलब वो हो जाएगा not defined, not defined होगा तो फिर हम उसको डिफाइंड ही नहीं कर सकते, सॉल्व क्या होगा, ठीक। तो सॉल्व तो बिल्कुल नहीं होने वाला, उस कंडीशन में हम लोग जेड टू को कंसिडर करना पड़ेगा कि जीरो के इक्वल नहीं है। हाँ, जेड वन जीरो के इक्वल हो सकता है because किसी भी डिजिट को हम लोग जीरो से डिवाइड, मतलब जीरो में डिवाइड कर सकते हैं बट जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए x one plus I y one by x two plus I y two, ठीक है। तो इसका जैसे हम लोग बचपन में करते थे रैशनलाइजेशन, तो साइन चेंज करके यहाँ पे लिखते हैं हम लोग एक्स टू, फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे minus I y two by x two minus I y two. अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन थ्योरम में क्या था, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते थे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके बीच में माइनस करते थे, तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई लगाइए x one into x two plus y one into y two, देखिए हो जाएगा ना, क्योंकि y one into y two minus में वाई टू का वैल्यू माइनस में, तो माइनस माइनस फिर हो जाएगा प्लस, फिर प्लस यहाँ लगाते हैं आई, फिर एक्स वन को वाई टू के साथ, तो अगर हम देखिए एक्स वन को अगर हम वाई टू के साथ मल्टीप्लाई, वाई टू तो निगेटिव है यहाँ पे, तो एक्स वन वाई टू तो आएगा बट यहाँ क्या चीज़ में नेगेटिव में प्लस, फिर एक्स टू को वाई वन के साथ, तो plus x two y one by, ये तो फॉर्मूला बेस्ड हो a plus b into a minus b, तो यहाँ पे फॉर्मूला होता है a minus b into a plus b is equal हो जाता है इसका formula a square minus b square. तो यहाँ पे सेम चीज़ एक्स टू का whole square minus I y two का होल स्क्वायर, क्या लिखिएगा x one into x two plus y one into y two plus I, फिर x two y one minus x one y two by एक्स टू का होल स्क्वायर माइनस आई का, यानी आई का होल स्क्वायर है यहाँ पे, आई का होल स्क्वायर का वैल्यू जस्ट बताया गया था इससे पहले, चूंकि आई का जो वैल्यू होता है रूट अंडर माइनस वन होता है, तो आई स्क्वायर का जो वैल्यू होगा वह कितना हो जाएगा, रूट खत्म हो जाएगा, वह बचेगा माइनस वन, तो माइनस वन इंटू, पहले से तो माइनस था ही, इंटू वाई टू का स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स वन, है ना, सॉल्व करने पे क्या आएगा, X one into X two plus Y one into Y two plus I X two into Y one plus X one into Y two by X square plus Y square, ठीक है। तो डिवीजन करने पर भी हमको जो नंबर मिला, ठीक है, वो नंबर किस फॉर्म का मिला, इमेजिनरी नंबर के फॉर्म का, ठीक है। तो ये आपका था अलजेब्रा ऑफ complex number, जिसमें कि हम लोग सीखे डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन और सब्सट्रैक्शन और एडिशन, ठीक है।